कि नमस्कार आप देख रहे हैं क्राइम अटाइक नूज मैं हूँ आपके साथ सुधातिवारी एक नजर लाल लेते हैं आज के जो अफरा तप्री आरोप पड़ता आरोप चल रहा है नेताओं की तरफ से दोनों वीपाश्ची पार्टी की तरफ से उस पर एक नजर डालते है खबर को हम एक एक करके तब तीस से बताएंगे खबर पे एक नजर रहूं या जेल के बाहर रहूं इस बार दिल्ली की एक भी सीट लोग सभा की बीजेपी को नहीं आनी चाहिए हम लोगों को जेल का कोई डर नहीं है मैं जेल एक पर फंद्रा दिन रहके आया था अंदर ठ युचिन अम में तो आप उमको नहीं आरा सकते डिली के अंदर आमादमी पाटी जेहरिली शराब पी के रोज सुनने में आता है सो लोग मर गए 50 लोग मर गए 1.5 सा लो गोटाला तो वहां हो रहा है यहां कौन सा घुडाला हो गया शराब गोटाला हो गया खिलाब बीजे में आगया उसको अपना मुख्यमंत्री बना दिया ये नरेंद्र मोदी की इमानदारी है अभी जब सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई शराब गोटाले की जज़ बार बार पूछ रहा है सीबी वालों से एक तो सबूत दे दो एक तो सबूत दे दो कोई तो सबूत कोई सब पूत नीटी के पास जज़ बार बार खेह रहा है दो मिनट नीटी केगा तुम्हारा केस प्रचार कैसे करेगा मंताव एनर्जी को प्लान बना रखा है मंताव एनर्जी को जेल में बेज देते हैं पश्चिम बंगाल में बीजेपी स्वीप कर जाएगी तेजस्वी आदव जेल बेजने का प्लान बना रखा है मौदी जी शरम कर लो ऐसे चुनाफ जीतोंगे आप ऐसे चुनाफ जीतोंगे आप एक बारी मैं उनको चैलेंज घरता हूँ इन सब को जेल बेज के लिए देखो पीजेपी का पता साफ ना और ता का लालच निये 49 दिन के बाद इस्तीफा दिया था कोई अपनी चौकिदार की नौकरी से इस्तीफा नहीं देता किसीने मेरे से इस्तीफा मांगा नहीं था 49 दिन के बाद मुझे लगता है दुनिया का पहला मुख्यमंत्रियों जिसने अपनी मर्जी से 49 दिन के बाद इस्तीफा दे दिया था इस्तीफा में अब बहुत तेजी से आम आदमी पाटी बढ़ रही है तो जाहिर तोर पे आपके खिलाफ बड़े बड़े शडियंत्र रची जाएंगे इन लोगों को ये लगने लग गया मोधी जी को बीजेपी को अब ये साफ हो गया 2014 में आर गए विदानसवा चुनाव 2015 में आर गए 2020 में आगा गए विदानसवा चुनाव फिर अभी MCD का चुनाव आर गए तो अब इनको ये तो पक्का हो गया बहुत दिली में आम आदमी पाटी से जीत नहीं सकते यह पक्का है दिल्ली में यह कुछ भी कर लें कुछ भी कर लें दिल्ली में आम आदमी पार्टी से यह जीत नहीं सकते तो अब इन्होंने एक शडेंत्र रचाया है शराव गोटाला मैं आपसे पूछने में चाता हूँ शराव गोटाला दिल्ली में हो रहा है गुजरात में हो रहा है। वालों से एक तो सबूत दे दो, एक तो सबूत दे दो, कोई तो सबूत, कोई सबूत नहीं सी बी आई के पास, कोई सबूत नहीं टी के पास, जज बार बार कह रहा है, दो मिनिट नहीं टी के गा तुम्हारा केस, ये शराब गोटाला है, और एक फरजी शराब गोटाला बना कि उन्होंने हमारे संजय सिंग जी को गिरफ़तार कर लिया, सतिंदर जैन को गिरफ़तार कर लिया, मनीसी सोदिया को गिरफ़तार कर लिया, विजनायर को गिरफ़तार कर लिया, अब ये मुझे गिरफ़तार करने जा रहे हैं, तो इनका मकसद ये है, कि किसी भी तरह से आम आ केजरीवाल को जेल में डालतो जेल से भी जीत जाएगी हाम आधमी पार्टी की सरकार है मैं नरेंद्र मोधी जी को जाता हूं मौधी इस जनम में तो आप एं-गो निन आ रा सकते दिल्ली पें अधर आम आधमी पार्टी और आपको दूसरा जनम लेना पड़ेगा, इस जनम में तो नहीं आ रहा सकते हैं, आप आमारी पार्टी को दिल्ली में, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, ये हमें काम में, लोग हमारे को क्यूं वोट दे रहे हैं, दिल्ली के लोग हमको क्यूं वोट दे रहे हैं, पंजाब के लोग ह सरकारी स्कूलों को चमका दिया कभी किसी ने शिक्षा की बात ही नहीं करी राजनीती के अंदर कभी किसी ने काही नी कि हमको वोट दे दो आपके स्कूल बनवा देंगे कभी किसी ने काही नी हमको वोट दे दो हम आपके इलाज का इंतिजाम कर देंगे स्कूल, अस्पताल, बिजली, पानी, सड़कें, भुजूर्गों की तीर थियात्रा, इस तरह का काम कभी किसी ने नहीं देखा था, तो काम में थैं हम भी, आपर, कॉंग्रेस हो, चाए, बीज्यपी हो, जिसने हमारे जैसे काम करके दिखाया, तो काम में यह हमको हरा नहीं सकते है, इसलिए उन्होंने यह पूरा शेडेंटर रचाए, आपने कभी सोचा, कि इतनी तेजिस्झेसे आम आदमी पार्टी क्यों ब इंसानियत के रस्ते पे चलती है यह हमारा जो वैल्यू सिस्टम है इसकी वजह से हम इतने अच्छे काम कर रहे हैं और इसकी वजह से आम आत्मी पाटी आगे बढ़ रही है आज हमारे चार नेता जेल के अंदर है मनीज सिसोधिया नौ महीने से जेल के अंदर है उनकी धरम- एक साल जेल के अंदर काट के आइं या भी मेडिकल बेल के ऊपर है एक ऐसा शक्स जिसने सबका identical सबकी बिजली मुफ्द कर दी वह एक अल से जेल के आनदर है क्या नरेंद्र मोदी जी इमानदार हैं क्या नरेंद्र मोदी जी ब्रश्टाचार के खिलाफ हैं मैं इनका एक भाशन सुन रहा था मोदी जी का 27 जून को भोपाल में एक रैली में प्रधान मंत्री जी ने कहा कि NCP बहुत ही भ्रश्ट पार्टी है NCP के नेता बहुत ही भ्रश्ट हैं सत्तर हजार करोड रुपए का घोटाला कर दिया और कुछ दिन के बाद जिन नेताओं को इन्होंने भ्रश्ट बोला वो बीजेपी में आ गए उन्हों उन्होंने उसको उप मुख्य मंत्री बना दिया महराश्ट प्रका ये नरेंद्र मोधी की इमानदारी है इन्होंने वेस्ट बंगॉल पश्चिम बंगाल के अंदर एक नेता था शुवेंदू अधिकारी टीमसी का दो धोके इन्होंने गालियां दी उसका नाम शार्दा स् स्कैम नारदा स्कैम पता नहीं किसके स्कैम में आया वो बीजेपी में आगया उसके सारे स्कैम पाफ दुल गए बीजेपी में आने के बाद सारे पाफ दुल गए असाम के अंदर जो अभी मुख्य मंत्री है उसके खिलाब बीजेपी ने पानी पी पी के उसको गालियां द तक निए ते करनाटक में और इंके सरकारं थी हैं कि हर काम में 40% कमिशन दिया कोई action नहीं होता इनका तो जो क्या मकथद लेकेश केवल कर मड़ेखैस क।ंतर करmek करनाटक impossible अंदर नहीं है नरेंद्र मोधी कोई ब्रश्टाचार के किलाव जंग नहीं छेड़ रहे हैं दूसरी पार्टी के कवल सत्ता की लड़ाई है दूसरी पार्टी के आज अगर मनीश्ट सोधिया आम आदमी पार्टी छोड़के बीजेपी में चले जाएंगे वह आज अगर कि पूरे देश केंदर बेरोजगारी महेंगाई ब्रस्ताचार लोग बहुत दुखी हो चुके हैं घर का खर्चा नहीं चल रहा तक जुम्ले बची से घर का कभ करिवार चलेगा अब लोग बहुत दुखी हो चुके हैं तो प्रधान मंत्री जीन एक नयास वह बनाया गैं यह जाएगा चुनाव के पहले उनकी पार्टि के लिए केमपेणिंग और वहाँ पे। स्वीप कर जाएगी। तो केवल मेरा मेरा नहींने व defenses को जेल में का प्लान कराई है आम आदमिंगाई पर्चार कैसे करेगा। मंतब इनर्जी को प्लैन बना रखा है मंतब इनर्जी कोई एप पष्टिम बंगाल में बीजेपी ढ अभ Mr.Shir universal शराम जीतोगे एयरे पॉरी Prince हम लोग जेल जाने से नहीं डरते जेल हमारे लिए भूशन है एक क्रहंतिकारी के लिए जेल भूशन होती है हम लोगों को जेल का कोई डर नीहीं है मैं जेल एक बारी-पंदरा दिन रह के आया था अंदर ठीक था कि इंतजाम होता है आप भी कभी जेल जाओ तो चिंता मत करन अगर भगत सिंग इतने दिन जेल रह सकते हैं मनीज सिसोधिया नौ महीने जेल रह सकता है सतिंदर जन एक साल जेल रह सकता है तो मिरे को जाने में क्या दिक्कत है मैं भी चला जाओंगा जाने का फरक निपरता लेकिन हमारे सामने प्रश्न है और हमें सत्ता का लालच नी है उननचास दिन के बाद इस्तीफा दिया था कोई अपनी चौकिदार की नौकरी से इस्तीफा नहीं देता किसने मेरे से इस्तीफा मांगा नी था उननचास दिन के बाद मुझे लगता है दुनिया का पहला मुख् मंतरी की कुरसी का नालच नीं है लेकिन हमें ये देखना है इनका ये जो शड्यंत्र हैस शड्यंत्र के अंदर अपने कौनी फसना तो मुझे की इस्तीफा देना चाहिए या मुझे जेल से सरकार चलानी चाहिए इस बारे में मैं अलग-अलग लोगों से सबसे चर्चा कर रहा हूँ इस बारे में मैंने अपने सारे विधायकों से भी चर्चा की थी फिर सारे कांसलर्स से चर्चा की आज मैंने सारे वॉलंटियर्स के साथ चर्चा की है और अब आप लोगों की जिम्मेदारी लगा रहा हूं मैं दिल्ली की जंता ने हमें बहुत प्यार दिया है हम दिल्ली की जंता की मर्जी के बिना कुछ नहीं करेंगे जो दिल्ली की जंता गएगी हम वो ही करेंगे है कि नहीं है तो अब आप लोगों को डिली में घरगर जाना है घरगर जाके जनता से पूछना है क्या करना चाहिए नुकड सभा करनी है जैसे आपको याद है जब सबसे पहले मारी सरकार बने थी है थाई सीटाई थी हमें कॉंग्रेस से समर्थन लेना है की नी लेना हमने जंता से पूछा था जंता ने का ले लो हमने ले लिया अभी ये भी एक वैसा ही हम दो राहे के उपर खड़े हैं पार्टी दो राहे के उपर खड़ी है आप लोगों को घर-घर जाना जाएंगे सब लोग समय देना पड़ेगा मैनत करनी पड़ेगी अगले 10-15 दिन के अंदर हमें पूरी दिल्ली चान मारनी है घर-घर में जाना है जंता से पूछना है कि क्या इस्तिफा देना चाहिए या जेल से सरकार चलानी चाहिए जो जंता कहेगी जंता हुका हुकम हमारे सरमाथे पर और एक बात आज से यह सोच लेना कि लोग सभा के चुनाव का पूल खोलनी आपको एक घर में जाके नुकर सभाएं करनी है उनके अंदर इंकी पूल खोलनी है मैं जेल के नदर रहूं या जेल के बाहर रहूं इस बार दिल्ली की एक भी सीट लोग सभा की बीजेपी को नहीं आनी चाहिए भारत मातागी तो इस खबर पे आपका क्या र अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद